हेलो दोस्तों, crypto currency trading slash investment beginner guide series का ये दूसरा वीडियो है, ठीक है। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Tips and Tricks की, कि आप कैसे स्मार्टली बिल्कुल सही तरीके से आप crypto करेंसीज में trading या इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिससे कि आप अपना जो रिस्क है उसे कम कर सकें और अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकें। हमने वीडियो नंबर वन में, जो कि यहां पर आपको थंबनेल दिखाई दे जाएगा, इस वीडियो में हमने बात करी थी कि आप अगर बिल्कुल बिगिनर हैं तो कैसे आप crypto करेंसीज trading में अपनी जो जर्नी है उसे शुरू कर सकते हैं, बिल्कुल शुरुआत, बेसिक बाय और सेल कैसे कर सकते हैं crypto को। इसमें हम Tips and Tricks की बात करेंगे स्मार्टली, ठीक है। तो देखिए, हमने Mudrex एप्लीकेशन का इस्तेमाल करा था बाय और सेल करते टाइम। यहाँ पर कॉइन्स पे आपको क्लिक करना पड़ता है और कोई सी भी crypto आपको बाय करनी है उस पर क्लिक करके, बाय पे क्लिक करके आप उसे बाय या सेल कर सकते हैं, सेल पे क्लिक करके। लेकिन अब यहाँ पर और भी आप चीज़ें हैं जो कर सकते हैं जिससे कि आप अपने रिस्क को कम कर सकें। तो जैसे आपने कोई भी crypto बाय कर रखी है तो आपको यहाँ कॉइन पोर्टफोलियो में वो crypto दिखाई देगी, उस पर आप क्लिक करके, उस पर आप क्लिक करके यहाँ पर जैसे बिटकॉइन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे तीन चीज़ें देखने को मिल रही हैं नीचे, बाय, सेल और ये तीन डॉट्स। आपको क्या करना है, तीन डॉट्स पे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा setup stop loss and take profit, मतलब एस एल और टी पी, ठीक है। आप इसको सेट कर सकते हैं कंटिन्यू पे क्लिक करके। मान लेते हैं कि आप चाहते हैं कि आपने बिटकॉइन में यहां पर इन्वेस्टमेंट करी थी जब उसका प्राइस यहां चल रहा था ग्राफ में, ठीक है। अब बिटकॉइन ने नीचे जाना शुरू कर दिया, ठीक है। अब आप क्या चाहते हैं कि मेरा ये बिटकॉइन की जो इन्वेस्टमेंट है वो नीचे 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 जाए जा रही है, लेकिन इस पॉइंट पे आने के बाद ये और नीचे ना जाए, मैं भैया इतना ज़्यादा लॉस नहीं देख सकता अपने पोर्टफोलियो में, तो आप यहां पर स्टॉप लॉस सेट कर सकते हैं, ठीक है। जिस प्राइस पे आपने बिटकॉइन खरीदा उससे कम प्राइस कितना नीचे गिरे जो मैं बर्दाश्त कर लूंगा उसके नीचे बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा, वहां पे आप जो स्टॉप लॉस है वो सेट कर सकते हैं। ये रहा आपका स्टॉप लॉस का ऑप्शन कि बिटकॉइन अभी और अगर पाँच परसेंट नीचे गिरे तो मेरे यहाँ पर क्या हो जाए कि मान लेते हैं चौवन परसेंट या चौहत्तर परसेंट या पूरे सौ परसेंट जो मेरे बिटकॉइन है वो सेल हो जाएं। अगर पाँच परसेंट बिटकॉइन नीचे गिरे तो, अगर मैं नहीं चाहता पाँच परसेंट तो मैं लिख सकता हूं कि यहां पर जैसे मान लेते हैं सात परसेंट नीचे गिरे, ठीक है, सात परसेंट अगर बिटकॉइन और नीचे गिर गया तो अपने आप मेरी ये सेल हो जाए, उससे ज़्यादा मैं लॉस झेल ही नहीं सकता, ठीक है। नहीं तो आप प्राइस के हिसाब से यहाँ पे क्लिक करके प्राइस में भी लिख सकते हैं कि पचपन लाख, अभी फ़िलहाल उनसठ लाख चल रहा है, तो मैं तिरपन लाख से नीचे का लॉस बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो आप ऐसे सेट कर सकते हैं, जितने भी बिटकॉइन आप चाहें उतने आपके सेल हो जाएं, इस तरीके से आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, ठीक है। अब टेक प्रॉफिट की बारी आती है। मान लेते हैं आपने बिटकॉइन को यहां पर इन्वेस्टमेंट करी थी, ठीक है। अब अगर बिटकॉइन ऊपर जाने लग गया और आपको ये लग रहा है कि ये ऊपर ऊपर तो जाए जा रहा है कि, कि किसी दिन नीचे ना आ जाए, ठीक है, तो आप यहाँ पर टेक प्रॉफिट लगा सकते हैं कि बिटकॉइन ऊपर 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 जाता रहे। इसका एक और फायदा है कि जैसे मान लेते हैं कि बिटकॉइन का प्राइस काफ़ी ज़्यादा ऊपर चला गया और आपका मतलब फ़ोन आपके हाथ में नहीं था उस वक्त, ठीक है, आप फ़ोन से अपने कहीं और थे, दूर थे, लेकिन आपको फिर भी पता चल जाए कि बिटकॉइन यहाँ पर ऊपर गया और आपका जो जो इन्वेस्टमेंट थी वो सेल आउट हो जाएगी, ठीक है। आपने बिटकॉइन यहाँ इन्वेस्ट करा, बिटकॉइन यहाँ पे था और आप चाहते कि यहाँ पर आके बिटकॉइन की मेरी सेलिंग हो जाए, ठीक है, यहाँ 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 प्राइस उसका बढ़ता जाए और यहाँ आके जो बिटकॉइन है वो मेरा सेल हो जाए जैसे ही इस प्राइस को क्रॉस करे, ठीक है, तो आप टेक प्रॉफिट लगा सकते हैं। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि बिटकॉइन का प्राइस उनसठ लाख अड़सठ हज़ार चल रहा है, मैं चाहता हूं कि बासठ लाख रुपए जब बिटकॉइन का प्राइस चला जाए, तीन परसेंट ऊपर उठ जाए, या फिर मैं परसेंटेज पे क्लिक करके यहाँ पर क्लिक कर सकता हूँ। मान लेते हैं छः परसेंट जब बिटकॉइन ऊपर चला जाए, छः परसेंट ऊपर बढ़ जाए, तो मेरे जो हंड्रेड परसेंट या फिफ्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट, एक सेकेंड, ये एक सेकेंड प्लेस हो गया ऑर्डर, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर इतने रुपए का जो बिटकॉइन है मेरा सेल हो जाए, इतना परसेंट सेल हो जाए, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक एक्टिव ऑर्डर लगा भी दिया टेक प्रॉफिट का, ठीक है। तो जैसे ही बिटकॉइन का प्राइस, जो मेरे बिटकॉइन है वो तीन सौ छः रुपये के हो जाएंगे, अभी हैं दो सौ अट्ठासी रुपये के, तीन सौ छः रुपये के होते ही जैसे ही पाँच परसेंट छः परसेंट जैसे ही ये ऊपर बढ़ेगा वैसे ही मेरे बिटकॉइन यहाँ पर सेल हो जाएंगे। ये होता है टेक प्रॉफिट, ठीक है। मतलब लॉस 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 दिखाई दे रहा है, मैं इससे ज़्यादा लॉस बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो मैं यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा दूंगा, ठीक है। टेक प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट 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 दिखाई दे रहा है और मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर आके मेरा सेल हो जाए, मैं इससे ज़्यादा अगर नीचे आ गया तो फिर वही दिक्कत है। तो यहाँ पर आके जैसे ही यहाँ पहुँचे सेल हो जाए तो आप स्टॉप जो टेक प्रॉफिट है वो लगा सकते हैं। और यहाँ पर जब लग भी गया है तो आप यहाँ पर इसे एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके आप सिंपली जैसे चाहें उसे एडिट कर सकते हैं। मान लेते हैं कि आप चाहते हैं छः परसेंट की बजाय अब ये पाँच परसेंट ही ऊपर बढ़े तो भी मेरा सेल हो जाए, ठीक है। नहीं तो आप यहाँ पर सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे तो सेव हो जाएंगे चेंजेस। नहीं तो आप यहाँ पर इसको क्या कहते हैं जो आपने लगा रखा है उसे चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पर डिलीट का भी एक ऑप्शन था, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर ये एक डिलीट का भी ऑप्शन आ जाता है, इस पर क्लिक करके आप चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं, वो आपका डिलीट भी हो गया। तो अब बिटकॉइन आपके जब तक रहेंगे तब तक रहेंगे जब तक आप खुद नहीं सेल करते, ठीक है। फिर आप एक और स्मार्ट मूव कर सकते हैं, जैसे कि आप बिटकॉइन वगैरह बाय करने जाएं, यहाँ पर क्लिक करके बाय करने जाएं तो आप यहाँ पर एक तीसरा ऑप्शन देखने को मिलता है। एक होता है कि वन टाइम तुरंत इन्वेस्टमेंट हो गई, एक होता है रिकरिंग एसआईपी, मतलब हर हफ्ते हर वीक या फिर हर महीने या हर दिन आपकी रेगुलर इन्वेस्टमेंट हो, सिस्टमेटिकली इन्वेस्टमेंट हो। लेकिन सबसे नीचे जो ऑप्शन होता है बाय द डिप, इसको अगर आप क्लिक करके करते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपके बिटकॉइन खरीद जाएंगे जब उस स्पेसिफिक प्राइस पे बिटकॉइन का प्राइस पहुंचेगा। अभी चल रहा है लगभग, मान लेते हैं अभी चल रहा है बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पर उनसठ लाख, और जैसे ही मैं चाहता हूँ उनसठ लाख पे मैं खरीदने नहीं चाहता, मेरे हिसाब से ज़्यादा है प्राइस, तो बिटकॉइन का प्राइस जब पहुंचे पचपन लाख तब मेरे बिटकॉइन अपने आप बाय हो जाएं, चाहे रात के बारह बज रहे हों चाहे दिन के एक बज रहे हों, मेरे हाथ में फ़ोन हो ना हो, बिटकॉइन तुरंत मेरे परचेज हो जाएं जब ये पहुंचे कितने पचपन लाख रुपए के आसपास, मतलब छः परसेंट बिटकॉइन नीचे गिरे मेरी बाइंग हो जाए। नहीं तो मैं परसेंटेज के हिसाब से भी यहाँ पर सेटिंग कर सकता हूँ। मान लेते हैं दस परसेंट नीचे गिर जाए तब मेरे बिटकॉइन कितने रुपए के, मेरे पास सत्तर यू एस डी टी हैं, मान लेते हैं पचास यू एस डी टी के, एक सेकेंड इसमें I N R में काम होता है, मान लेते हैं पाँच सौ रुपये के बिटकॉइन मेरे बाय हो जाएं। जैसे ही मैं प्रोसीड करूंगा तो मेरा यहाँ पर ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही बिटकॉइन तिरपन लाख पे पहुंचेगा, दस परसेंट नीचे गिरेगा, मेरे पाँच सौ रुपये के बिटकॉइन बाय हो जाएंगे अपने आप। ये होता है दूसरी Tips, मतलब दूसरी ये टिप है आपको स्मार्टली इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तीसरे नंबर पे आप यहाँ पर एनालिसिस ज़रूर देखिए। जैसे कोई भी crypto आप खरीदने जाते हैं, बिटकॉइन का एग्जांपल लेके चलते हैं, तो यहाँ पर उसका एनालिसिस कंप्लीट आप यहाँ पर ज़रूर देखिए। ये देखिए फंडामेंटल्स जो उसके हैं वो कैसे चल रहे हैं इस वक्त, तो यहाँ पर आप जाके देख सकते हैं व्यू मोर, अगर ए प्लस है तो आउटस्टैंडिंग है, ए तो strong, B satisfactory, B plus, B moderate, इस तरीके से आप वो देखिए कि इसके जो मार्केट के जो मतलब ज्ञानी लोग हैं, जिन लोगों ने सोच समझ के यहाँ पर ये चीज़ें लिख रखी हैं, जो फंडामेंटल्स एनालिसिस करते हैं, उन लोगों ने क्या रेटिंग्स दे रखी हैं, उसे आके ज़रूर देखिए। रिस्क मैनेजमेंट ज़रूर देखिए, फिर टेक्निकल्स भी देखिए उसके कि वो जो पर्टिकुलर cryptocurrency है उसके टेक्निकलिटीज़ क्या हैं, इस वक्त बाय करने के लिए जो मार्केट के वो हैं वो बाय करने के लिए बता रहे हैं या न्यूट्रल बता रहे हैं, जिससे कि आपकी जो रिसर्च है cryptocurrency इन्वेस्टमेंट के पहले रिसर्च तो करनी ही होती है, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। आप यहाँ पर वो भी देखिए। फिर सेंटिमेंटल कि पब्लिक के कैसे इसके प्रति मतलब रुझान है क्या है बिटकॉइन के प्रति, मतलब हम बिटकॉइन का देख रहे हैं ना स्कोर कार्ड यहाँ पर, तो वो न्यूट्रल है, ठीक है। वो चीज़ आप यहाँ पर ज़रूर आके देखिए। और फिर जो इन्वेस्टर्स का ट्रेंड है पिछले 24 घंटों में क्या हुआ है, वो होल्ड हुआ है, नाइन्टी नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों ने होल्ड करना प्रीफर करा है पिछले 24 घंटों में। ये भी चीज़, ये यहाँ पर चौथी Tips है कि यहाँ पर आप जैसे एक साल में देखेंगे तो एक साल के अंदर वो 52% की बाइंग ज़्यादा हुई है। जो मतलब इन्वेस्टर्स हैं बिटकॉइन के, उनका क्या मतलब रहा है, बिटकॉइन खरीदा है, बेचा है या होल्ड करके रखा है, तो पिछले एक साल में बाइंग ज़्यादा हुई है। 30 दिनों में यहाँ पर होल्डिंग ज़्यादा हुई है, किसी ने ना बाय ज़्यादा करी है ना सेल ज़्यादा करी है। तो इस तरीके से आप ये भी चीज़ ज़रूर देख देखिए। और फिर पांचवें नंबर पे सबसे अच्छी जो cryptocurrency trading की Tips and Tricks है वो ये है कि आप एक ही cryptocurrency कॉइन में सारे पैसे ना इन्वेस्ट कर दें, ठीक है। एक ही में सारे पैसे एक ही बार में डाल दिए और बैठ गए। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं तो आप डाइवर्सिफाई कीजिए, मतलब अपने पैसे चार पांच कॉइन्स में डालिए जो ब्लू चिप हैं या जो जिनके ऊपर आपको भरोसा है कॉइन्स के ऊपर, उनके ऊपर आप पैसे स्प्रेड करके डाल सकते हैं और उसके अंदर आपकी हेल्प करेगा ये कॉइन सेट का जो ऑप्शन है वो।
आप इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि कॉइन सेट क्रिएट कर सकते हैं। चार पांच कॉइन्स का एक कॉइन का सेट बनाकर, बास्केट बनाकर उसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर पहले से ही एक ब्लू चिप का बना हुआ है, तो उस पर क्या होगा कि जैसे अगर आपने बिटकॉइन में जाके सौ रुपये डाले तो वो बिटकॉइन में इन्वेस्ट हो गए, लेकिन अगर यहाँ पर आपने सौ रुपये डाले तो आपके वो सौ रुपये इन पांच crypto करेंसीज में डिवाइड होके इन्वेस्ट होंगे। मैं अगर यहाँ पर वन टाइम करके सौ रुपये इन्वेस्ट करता हूँ तो मेरे क्या होगा, ये सौ रुपये जैसे ही मैं कंफर्म करूँ तो मेरे बिटकॉइन, इथीरियम, सोलाना, रिपल और बीएनबी इन पांच ब्लू चिप crypto करेंसीज में मेरे सौ रुपये डिवाइड होके इन्वेस्ट होंगे। तो ये तो सबसे अच्छी जो ट्रिप है, टिप है और ट्रिक है कि इसके अंदर आप बेसिकली मतलब डाइवर्सिफाई करें अपने पोर्टफोलियो को, ठीक है। तो ये थी पांच बहुत ही ज़्यादा काम की tips and tricks जिनका आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, जिनको आपको ज़रूर मतलब कंसीडर करना चाहिए अपनी cryptocurrency इन्वेस्टमेंट की जर्नी में, ठीक है। अगर पांचों को आपको दोबारा देखना है तो आप वीडियो को टाइम स्लैप्स हैं वहाँ पर जाके दोबारा भी देख सकते हैं और ज़रूर देखिए, ठीक है। बाकी जो पहली वीडियो है, ये तो दूसरी वीडियो है cryptocurrency गाइड, जो इन्वेस्टमेंट trading गाइड सीरीज की, ये दूसरी है। पहली वीडियो भी ज़रूर देखिए, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर आप Mudrex को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल रखी है, आप जाके ज़रूर डाउनलोड करिए। यहाँ पर अभी एक लिमिटेड टाइम ऑफर भी चल रहा है जिसके अंतर्गत trading फीस के साथ साथ जो trading फीस के ऊपर कमीशन है फिफ्टी परसेंट, उसके साथ साथ आपको टेन थाउजेंड Shiba Inu जो टोकन्स हैं वो भी आपको देखने को मिलते हैं, वो भी आपको दिए जाते हैं पर सक्सेसफुल रेफरल पे, ठीक है। तो आप इस लिमिटेड टाइम ऑफर का लाभ भी ज़रूर उठा सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आपको रेफर करने पे टेन थाउजेंड Shiba Inu मिलेंगे, टेन थाउजेंड Shiba Inu token मिलेंगे पर रेफर पे, तो आप इस्तेमाल करके देख सकते हैं, ठीक है। बाकी हमारी वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना ध्यान रखिए। Happy investing, safe investing. Video number one यहां पर आपको दिख रही होगी, जरूर देखिए। मैं मिलता हूं आपसे इसी वीडियो के अंदर।